Question number nine, rationalise the denominator of the following, ten upon two root two plus root three. तो ध्यान दीजिएगा, रेशनलाइज करने का मतलब ये होता है कि जो डिनोमिनेटर है वह इरेशनल है, इसको हम यदि रेशनल बना दें तो इसी प्रोसेस को बोलते हैं रेशनलाइज करना। तो इसको रेशनल बनाने के लिए यहाँ पर जो बीच में साइन है प्लस का, उसको निगेटिव कर दीजिए, तो जो मिलेगा हमें एक नया एक्सप्रेशन वो two root two minus root three मिलेगा, और वो उसे बोलते हैं कंजुगेट ऑफ this, और उसी से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर दिया जाता है। तो जैसे कि यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे, यदि मल्टीप्लाई कर देते हैं न्यूमरेटर में two root two minus root three से, इंटू डिनोमिनेटर में करेंगे इसी नंबर से, तो two root two minus root three. तो यहाँ क्या मिल जाएगा, देखिए न्यूमरेटर मिल जाएगा टेन रहेगा, टेन को बाहर ही रखिए फिलहाल में, two root two minus root three इतना मिल जाएगा होल अपान। यहाँ पर देखिए ए प्लस बी है और यहाँ पर है ए माइनस बी, मतलब कि A square minus B square का फॉर्मूला यहाँ पर लग जाएगा, मतलब कि टू रूट टू का whole square minus root three का होल स्क्वायर। अब यहाँ देखिए ये हो जाएगा टेन टू रूट टू। आप सोच रहे होंगे कि मैं न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई क्यों नहीं कर रहा, इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि नीचे कुछ आएगा और उसे कैंसिल आउट हो सकता है, है ना, और यही टेन ही है जो मैक्सिमम कॉमन है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर स्क्वायर करेंगे तो मिलेगा एट, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, माइनस थ्री। आप देख रहे हैं एट माइनस थ्री होगा फाइव, और फाइव से ये टेन कैंसिल आउट हो जाएगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, मतलब कि हमें आंसर मिल गया। टू से अब मल्टीप्लाई कर सकते हैं तो टू टू जा four root two minus two root three, this is your answer. Nine का सेकेंड पार्ट देखिए, यहाँ पर डिनोमिनेटर में दिया हुआ है square root of forty eight and plus square root of eighteen. तो यहाँ पर पहले इसमें देखेंगे कि इसके फैक्टर्स का कोई पेयर बन रहा है क्या, तो उसको बाहर कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले डिनोमिनेटर को चेंज करेंगे, मतलब seven root three minus five root two whole upon, देखिए ध्यान से अंडर रूट फोर्टी एट को लिख सकते हैं। देखिए फोर्टी एट बराबर क्या होता है, सिक्सटीन इंटू थ्री, तो सिक्सटीन को अंडर रूट से बाहर निकाल सकते हैं, है कि नहीं। तो यहाँ पे फोर रूट थ्री हो जाएगा, मतलब यहाँ हो जाएगा फोर रूट थ्री प्लस यहाँ पर एटीन होता है, नाइन टू जा एटीन, तो नाइन को थ्री कर सकते हैं बाहर और अंडर रूट टू बच जाएगा यहाँ पर।
अब यहाँ पर जो four root three plus three root two आया, इसके कंजुगेट से न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर लेंगे। ओके, अब ध्यान दीजिएगा, न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई करने का जो बेस्ट तरीका है और सही तरीका जिससे कि गलती ना हो, आप पहले सेवन रूट थ्री यहाँ लिख लेंगे और ब्रैकेट में ये जो आगे वाला टर्म है ये पूरा लिख लेंगे, ठीक है, ऐसे करेंगे। फिर देखिए सेवन रूट थ्री हमने यहाँ लिखा था और ये minus five root three, sorry minus five root two यहाँ लिख देंगे, इसके बाद ब्रैकेट में ये पूरा लिख देंगे। तो हम यहाँ कर क्या रहे हैं, बस देखिए सेवन रूट थ्री से दोनों मल्टीप्लाई कर रहे हैं यहाँ पर और माइनस फाइव रूट टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं दोनों में, तो बात वही कर रहे हैं, मतलब मल्टीप्लाई कर रहे हैं एक्चुअली होल अपान। यहाँ देखिए बहुत आसान है, ए प्लस बी है और यहाँ पर ए माइनस बी है, तो होल स्क्वायर हो जाएगा A square minus B square, तो ये हो जाएगा फोर रूट थ्री का square minus three root two का होल स्क्वायर। अब यहाँ समझिएगा, यदि सेवन रूट थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं फोर रूट थ्री में, तो सेवन फोर जा twenty eight and twenty eight three जा एटी फोर, तो यहाँ हो जाएगा एटी फोर, क्योंकि ये रूट थ्री रूट थ्री क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब माइनस देखिए मल्टीप्लाई करें यहाँ पर, तो सेवन थ्री जा सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, और यहाँ जो रूट वाले जो नंबर्स हैं जैसे कि रूट रूट टू है और रूट थ्री है, तो ये इनको रूट में मल्टीप्लाई कर लेते हैं, मतलब टू इंटू थ्री ऐसे कर लेते हैं, तो ये मिलता है अंडर रूट सिक्स, ठीक है, तो यहाँ मिल जाएगा under root six, twenty one under root six minus, यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे देखिए तो निगेटिव यहाँ पॉजिटिव है तो निगेटिव हो जाएगा, और फाइव फोर या ट्वेंटी रूट सिक्स। अब देखिए निगेटिव और निगेटिव पॉजिटिव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ओके फिफ्टीन, फिफ्टीन टू जा होल अपान, यहाँ पर स्क्वायर करेंगे, देखिए स्क्वायर करेंगे तो ये फोर्टी एट ही आएगा, क्योंकि ये फोर रूट थ्री एक्चुअली क्या है, अंडर रूट फोर्टी एट है, तो ये आ जाएगा फोर्टी एट माइनस एटीन आ जाएगा। यहाँ पर न्यूमरेटर में सॉल्व करेंगे, देखिए एटी फोर में प्लस कर देंगे ट्वेंटी तो मिलेगा हमें वन हंड्रेड फोर। इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो मतलब ऐड कर देंगे, क्योंकि यहाँ पर देखिए इरेशनल नंबर्स, इरेशनल नंबर जो रूट सिक्स है और यहाँ भी रूट सिक्स है, ये दोनों इक्वल हैं, तो हम केवल इसके जो कोफिशिएंट है मतलब ट्वेंटी वन और ट्वेंटी, इन दोनों को सॉल्व करेंगे, और दोनों निगेटिव हैं तो दोनों को ऐड कर देंगे, मिलेगा हमें minus forty one root six whole upon करेंगे कितना आएगा, एट जीरो हो गया और यहाँ पर थ्री थर्टी आ जाएगा। और न्यूमरेटर में आप देख रहे हैं कि कुछ भी माइनस नहीं हो सकता, मतलब कि कुछ कॉमन कॉमन नहीं हो सकता, फोर्टी वन तो बिल्कुल ही प्राइम नंबर है, सो कुछ कैंसिल आउट नहीं हो सकता, so this is your answer.
नाइन का third, one upon root three minus root two plus one. तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, यहाँ पर जो डिनोमिनेटर में दिया हुआ है root three minus root two plus one, इसमें थ्री टर्म्स हैं, तो क्या करेंगे कि दो टर्म्स को एक साथ ले लेंगे एक ब्रैकेट में। आप रूट थ्री और वन को ले सकते हैं एक साथ, या रूट टू और वन को ले सकते हैं एक साथ, जैसे भी लेंगे आंसर सेम आएगा। चलिए हम रूट टू और वन को ले लेते हैं एक साथ, तो इसको लिख लेंगे इस तरीके से। देखिए यहाँ से माइनस कॉमन लेंगे, यहाँ पर हो जाएगा रूट टू माइनस वन, ठीक है। तो इसको मानिए कि एक टर्म है और ये पूरा एक टर्म है। अब इसके बीच में जो साइन है उसको चेंज करके न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर लेंगे, जैसे यूजुअली करते हैं हम। तो हमने root three plus root two minus one से न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई किया, तो क्या मिलेगा हमें, वन में करेंगे तो ये तो एग्जैक्टली उतना ही रहेगा, तो इसको ऐसे ही लिख देंगे रूट थ्री होल अपान, यहाँ देखिए ये ए और बी है, ए माइनस बी और ए प्लस बी, तो A square minus B square फॉर्मूले से लिख देंगे रूट थ्री का square whole square minus root two minus one का होल स्क्वायर। अब यहाँ ओपन करेंगे, इसको स्क्वायर करेंगे whole square, A minus B का होल स्क्वायर वाले फॉर्मूले से, और यहाँ तो जानते हैं कैसे करना है। यहाँ पर आपका थ्री हो जाएगा, ओके, माइनस ब्रैकेट के अंदर ही स्क्वायर करेंगे यहाँ पर, तो देखिए A square means root two का स्क्वायर मीन्स टू हो जाएगा, प्लस वन स्क्वायर मीन्स वन ही रहेगा, माइनस टू ए बी होता है, तो टू ए बी मतलब two root two into one मतलब कि टू रूट टू, और ये हो गया ब्रेक। न्यूमरेटर को तो कुछ चेंज करना नहीं है, उतने रखिए। नीचे आप सॉल्व करते हैं थोड़ा सा, तो थ्री माइनस, देखिए यहाँ पर टू प्लस वन क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, तो three minus two root two होगा, और यदि ब्रैकेट ओपन करेंगे तो माइनस मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब मिलेगा माइनस थ्री, और यहाँ हो जाएगा प्लस टू रूट टू। यहाँ से देखिए three minus three is zero, केवल बचेगा टू रूट टू, तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में रूट टू से मल्टीप्लाई कर लेंगे केवल, क्योंकि हमें इसको रेशनलाइज करना पड़ेगा ना, तो यहाँ पर केवल टू रूट टू है तो रूट टू से मल्टीप्लाई कर लीजिए न्यूमरेटर में, तो ये Rational नंबर बन जाएगा। और हम चाहते हैं कि डिनोमिनेटर Rational नंबर रहे, इसीलिए मल्टीप्लाई करना पड़ेगा रूट टू से भी। यहाँ पर क्या होगा, देखिए ध्यान से, रूट रूट टू से इन तीनों टर्म्स में मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर मिलेगा रूट सिक्स, है ना, अंडर रूट के अंदर मल्टीप्लाई होता है, plus root two into root two is two minus root two whole upon, यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे फोर मिलेगा, मतलब कि फाइनली आपका आंसर यही है। इसको आप लिख सकते हैं इस तरीके से, two plus root six minus root two upon four, है ना। टू को पहले लिख दीजिए, रूट सिक्स को बाद में, फिर माइनस रूट टू, क्योंकि रूट वाले टर्म्स को यदि आगे रखते हैं सामने तो थोड़ा सा अच्छा दिखता है, बस यही बात है। तो ये हमारा हो गया answer. Question number ten, if P Q are rational numbers and p minus root fifteen q is equal to two root three minus root fifty root five whole upon four root three minus three root five, find values of P and Q. तो यहाँ पर एक, एक इक्वेशन दिया हुआ है और इस इक्वेशन के मदद से, हेल्प से आपको फाइंड करना है पी और क्यू की वैल्यू। तो यहाँ पर देखिए जो राइट साइड में एक्सप्रेशन है उसके डिनोमिनेटर को हम रेशनलाइज करेंगे और रेशनलाइज करने के बाद समथिंग माइनस समथिंग के फॉर्म में लिखेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर समथिंग माइनस समथिंग दिया हुआ है, इसीलिए तभी हम कंपेरिजन करके पी और क्यू की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो let us write this. इस इक्वेशन में सबसे पहला काम हमारा रहेगा कि four root three minus three root two root five यहाँ पे दिया हुआ है, इसके कंजुगेट से मल्टीप्लाई कर देंगे न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में, क्योंकि हम चाहते हैं इसको रेशनलाइज करना। तो P minus root fifteen Q is equal to, यहाँ देखिए न्यूमरेटर मल्टीप्लाई करेंगे तो न्यूमरेटर में two root three into this minus root five into this, ठीक है, यहाँ पर है ए माइनस बी और ए प्लस बी, तो A square minus B square, that is so simple, this is A square minus B square. अब यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए ध्यान से, टू फोर जा एट एंड एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, फिर यहाँ करेंगे टू रूट थ्री से इसमें, तो टू थ्री जा सिक्स, तो ये हो जाएगा प्लस सिक्स, अंडर रूट में देखिए थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अब माइनस देखिए रूट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे इसमें तो ये इसका वन है, one into four is four and root five and root three हो जाएगा अंडर रूट फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिर माइनस होगा क्योंकि ये निगेटिव है और पॉजिटिव निगेटिव, सो थ्री वन जा थ्री एंड थ्री फाइव जा फिफ्टीन होल अपान, देखिए यहाँ पर फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, ये होगा forty eight minus three three जा नाइन एंड नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव। अब यहाँ सिंप्लीफाई करेंगे, देखिए ट्वेंटी फोर माइनस फिफ्टीन ये आपका आएगा नाइन और plus six root fifteen and minus four root fifteen, तो सॉल्व करेंगे तो minus two plus two root fifteen आएगा whole upon forty eight minus forty five is three. अब यहाँ सेपरेट कर लेंगे, मतलब nine upon three plus two root fifteen upon three, तो यहाँ कैंसिल आउट हो जाएगा। अब हमें सही सही मिल गया यहाँ पे एक्सप्रेशन समथिंग प्लस समथिंग, यहाँ पे रूट फिफ्टीन भी है और रूट फिफ्टीन यहाँ भी है। हमें क्यू की वैल्यू फाइंड करनी है, तो हमें इसको यहाँ पर जो प्लस साइन है वहाँ पर निगेटिव लाना होगा, तभी हम कंपेरिजन अच्छे से कर पाएंगे। तो इसको हम लिख सकते हैं ऐसे भी थ्री, अब माइनस कर दीजिए, तो माइनस करेंगे तो दोबारा एक बार और माइनस लिखना पड़ेगा, तो माइनस टू अपान थ्री लिख सकते हैं हम यहाँ पर, और ये रूट फिफ्टीन। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि जो p है कंपेरिजन करेंगे तो p three के बराबर है और जो q है वो यहाँ पर माइनस टू अपान थ्री के बराबर है। On comparing, right, we get p is equal to three and q is minus two upon three. This is your answer. If x is equal to 1 upon 3 plus 2 root 2, then find the value of x minus 1 upon x. सबसे पहले हम x को सिंप्लीफाई करेंगे, उसके बाद 1 अपॉन x फाइंड करेंगे एंड देन इसमें वैल्यू पुट कर देंगे। So simple. 1 upon three plus two root two दिया हुआ है, इसके डिनोमिनेटर को रेशनलाइज करते हैं। रेशनलाइज करने के लिए इसके कंजुगेट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में, तो हमें मिल जाएगा यहाँ पर न्यूमरेटर में three minus two root two whole upon, यहाँ स्क्वायर करेंगे तो थ्री थ्री जा nine minus two root two का स्क्वायर करेंगे तो एट आएगा, मतलब वन आएगा। मतलब कि फाइनली हमारा जो आ जाएगा वो आएगा three minus two root two, और इसी का रेसिप्रोकल ले लेंगे तो वन अपान एक्स आ जाएगा, and one upon x is equal to three plus two root two. देखिए यदि x दिया हुआ है one upon three plus two root two, तो इसका रेसिप्रोकल जब लेंगे तो वन अपान एक्स, तो ये three plus two root two ऊपर चला जाएगा, मतलब कि ये उल्टा हो जाएगा three plus two root two upon one. तो हमने x की वैल्यू फाइंड कर ली और वन अपान एक्स की वैल्यू फाइंड कर ली। अब हम x minus one upon x की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। x की वैल्यू यहाँ पर लिख दीजिए three minus two root two, minus करेंगे, ब्रैकेट लगाएंगे यहाँ पर three plus two root two, three minus two root two minus, देखिए माइनस मल्टीप्लाई करेंगे होगा minus three minus two root two. देखिए ये थ्री प्लस है और माइनस थ्री निगेटिव है, सो यहाँ पर हो जाएगा देखिए minus four root two, minus four root two. This is your answer for this part. Question number twelve में थ्री पार्ट्स हैं, तो मैंने फर्स्ट पार्ट लिखा है if x is equal to seven plus three root five upon seven minus three root five, find the value of x square plus one upon x square. सबसे पहले हमारा जो ये जो वैल्यू फाइंड करना है x square plus one upon x square, इसका फॉर्म चेंज कर लेते हैं।
इसमें हम टू ऐड करेंगे और टू सेपरेट करेंगे। तो टू हमने ऐड किया और टू सेपरेट भी किया तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन यहाँ से यहाँ तक एक फॉर्मूला बन रहा है और इसका फॉर्म हो जाएगा x plus one upon x का होल स्क्वायर माइनस टू। तो x square plus one upon x square की वैल्यू फाइंड करने का मतलब है कि इसकी वैल्यू फाइंड करना, और इसकी वैल्यू फाइंड करने के लिए हमें एक्स फाइंड करना पड़ेगा और वन अपान एक्स फाइंड करना पड़ेगा, बस इतना ही करना है। देखिए यहाँ पर x की वैल्यू दी हुई है तो वन अपान एक्स आसानी से फाइंड हो जाएगा और हम x plus one upon x की वैल्यू पुट करके आसानी से फाइंड कर सकते हैं। देखिएगा इसकी वैल्यू जो यहाँ हमने फाइंड किया था इसी में पुट करेंगे x और वन अपान एक्स की वैल्यू। तो x की वैल्यू इतना है तो वन अपान एक्स कितना होगा, इसका उल्टा होगा। तो दिस इज एक्स एंड इसमें प्लस कर देंगे one upon x. One upon x करने का मतलब कि seven minus three root five चला जाएगा ऊपर न्यूमरेटर में, seven minus three root five whole upon seven plus three root five. तो इसका हमें स्क्वायर करना है और माइनस टू करना है, ठीक है, यही तो करना है हमें। अब यहाँ पर जो ब्रैकेट के अंदर जो हमें मिला है मटेरियल <laughs> मतलब कि जो भी यहाँ पर है मैटर, तो इसका जो डिनोमिनेटर्स हैं दोनों का, उसका हम एलसीएम लेंगे। यहाँ पर एलसीएम दोनों का क्या होगा, दोनों का मल्टीप्लिकेशन। अब यदि seven minus three root five से यदि इसके एलसीएम में डिवाइड करेंगे तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा और ये बचेगा, इससे मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर में तो इसका होल स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि दोनों सेम है। यहाँ seven plus three root five से डिवाइड करेंगे तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा और बचेगा seven minus three root five, इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो होल स्क्वायर हो जाएगा माइनस टू। अब यहाँ पर स्क्वायर करेंगे और सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर है यहाँ पर, यहाँ पर है ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो यदि सॉल्व करते हैं तो फोर ए बी मिलता है एक्चुअली, लेकिन हम यहाँ पर एक्सपेंड करके सॉल्व कर लेते हैं। तो न्यूमरेटर में मैंने एक्सपेंड कर दिया दोनों का, तो A square plus B square plus two A B and A square plus B square minus two A B. यहाँ प्लस साइन था इसीलिए यहाँ पर ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं पड़ी। अब यहाँ देखिए ए, ए माइनस बी है और ए प्लस बी है, इस it means A square minus B square कर देंगे माइनस टू। न्यूमरेटर में देखिए ध्यान से, यहाँ पर जो यहाँ से यहाँ तक जो एक्सप्रेशन दिया हुआ है ये निगेटिव है और यहाँ से यहाँ से जो दिया हुआ है वो पॉजिटिव है, तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे। केवल बचेगा ये स्क्वायर वाला पार्ट, जिसको स्क्वायर करके हम सॉल्व करेंगे। देखिए seven square forty nine plus three root five का स्क्वायर करेंगे, three three nine and nine five forty five plus ये दोनों भी सेम होंगे वही forty nine plus forty five. यहाँ देखिए सेवन स्क्वायर होगा forty nine minus three root five का स्क्वायर होगा फोर्टी फाइव और इसका होल स्क्वायर करना है माइनस टू। इनको ऐड करेंगे तो मिलेगा one eighty eight upon forty nine minus forty five करेंगे मिलेगा फोर का होल स्क्वायर माइनस टू। यही करना है। यहाँ फोर से कैंसिल आउट हो जाएगा, फोर वन जा फोर एंड फोर फोर जा सिक्सटीन एंड फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, तो फोर्टी सेवन का स्क्वायर करके माइनस टू करना है, इतना होता है माइनस टू। तो ट्वेंटी टू हंड्रेड नाइन में से टू माइनस करेंगे ट्वेंटी टू हंड्रेड सेवन बचेगा। And this is your answer. Now the second part of question 12, if x is equal to root 5 minus root 2 whole upon root 5 plus root 2 and y is equal to root 5 plus root 2 whole upon root 5 minus root 2, then find the value of x square plus xy plus y square. देखिए यहाँ पर जो x और y की वैल्यू दिया हुआ है ये एक्चुअली एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं, मतलब कि x is equal to one upon y ऐसा दिया हुआ है। फाइंड करना है वैल्यू इसका, तो हमें इसको, इसका जो फॉर्म है उसको चेंज करना होगा। यहाँ पर जो एक्सप्रेशन है ध्यान दीजिएगा, एक्स वाई सिंगल है तो इसको हम डबल करना चाहते हैं, तो इसमें यदि हम इसको डबल कर देते हैं two x y plus y square, तो इसका मतलब कि हमें माइनस भी करना पड़ेगा एक्स वाई, ओके। लेकिन यहाँ से यहाँ तक जो एक्सप्रेशन है वो इसका फॉर्म चेंज हो जाएगा और ये a square plus b square plus two a b के फॉर्म में आ जाएगा। मतलब लिख सकते हैं इसको एक्स प्लस वाई का whole square minus x y है कि नहीं। और एक्स वाई की वैल्यू यहाँ पर आप देख रहे हैं कि x y equal to one आ जाएगा। यदि यहाँ पर रेसिप्रोकल में मल्टीप्लाई करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई तो मिल जाएगा x y equal to one, मतलब कि एक्स वाई की वैल्यू तो वन ही रहेगी, ठीक है। अब एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर केवल फाइंड करना है आपको। चलिए वैल्यू पुट करते हैं और वैल्यू फाइंड करते हैं। तो एक्स की वैल्यू हमने रख दिया यहाँ पर, वाई की वैल्यू रख दिया, फिर होल स्क्वायर किया और माइनस यहाँ पे हो जाएगा वन। अब यही सॉल्व करना है। चलिए इसको सिंप्लीफाई करते हैं। यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर हम लेंगे एलसीएम, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो एलसीएम वही आएगा, okay. Root five plus root two से डिवाइड करेंगे तो ये बचेगा और इसे मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर न्यूमरेटर में तो ये स्क्वायर हो जाएगा होल स्क्वायर, क्योंकि दोनों सेम है, तो यहाँ मिल जाएगा होल स्क्वायर प्लस, यदि root five minus root two से डिवाइड करते हैं तो यहाँ मिलेगा ये और इसे मल्टीप्लाई करेंगे जब यहाँ पर तो होल स्क्वायर मिलेगा यहाँ भी। तो ब्रैकेट के अंदर हमने ऐसे सॉल्व कर लिया और स्क्वायर माइनस वन, यहाँ पर ए माइनस बी का होल स्क्वायर है प्लस ए प्लस बी का होल स्क्वायर है, यहाँ सॉल्व करेंगे तो हमें मिल जाएगा, यहाँ देखिए रूट फाइव का square a square plus b square minus two a b किए हैं तो इतना मिल गया, प्लस यहाँ भी करेंगे वैसे ही, यहाँ नीचे डिनोमिनेटर में ए प्लस बी है और ए माइनस बी है तो a square plus b square हो जाएगा, आप जानते हैं, sorry a square minus b square होगा, ओके, फाइव माइनस टू हो जाएगा और इसका होल स्क्वायर माइनस वन।
अब आप जानते हैं यहाँ पर बहुत आसान है सॉल्व करना, इतना इक्वल टू मिल जाएगा। देखिएगा यहाँ पर minus two root ten and plus root ten cancel out हो जाएगा और five two seven and seven seven fourteen, तो ये हो जाएगा आपका फोर्टीन अपान ये five minus two is three का whole square minus one. Fourteen का स्क्वायर करेंगे तो आएगा one hundred ninety six upon nine minus one. Solve करेंगे तो हमें मिल जाएगा one hundred eighty seven upon nine और इसको यदि हम मिक्स फ्रैक्शन में बदल दें तो आपका आ जाएगा twenty whole seven upon nine and this is your answer. Now the third part of question twelve, if x is equal to this much and y is equal to this much, then find the value of x cube plus y cube. सबसे पहले यहाँ पर ध्यान देंगे थोड़ा सा तो पता चलेगा कि x की जो वैल्यू दिया हुई है और y की जो वैल्यू दिया हुआ है एक्चुअली ये एक दूसरे के रेसिप्रोकल दिया हुआ है। Means x is equal to one upon y दिया हुआ है। इसका मतलब कि आप लिख सकते हैं it implies x y is equal to one. इसका मतलब कि यदि हम इसको सॉल्व करना चाहते हैं सच में तो इसके एक्सप्रेशन में हमें एक्स वाई लाना होगा, तो एक्स वाई लाएंगे तो आसानी से हमारा वन आ जाएगा वो, और इसको सिंपली कर सकते हैं। चलिए सॉल्व करते हैं। देखिए x cube plus y cube की वैल्यू फाइंड करने के लिए हमारे पास एक्सप्रेशन है एक एक्स प्लस वाई का होल क्यूब। ये आप आगे पढ़ेंगे एक्सपेंशंस में, लेकिन इसका वैल्यू जो होता है वो ये होता है x cube plus y cube plus three x y in bracket x plus y. तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि यदि हमें इतना वैल्यू फाइंड करना है तो ये इसको भेजना पड़ेगा लेफ्ट हैंड साइड में, तो यहाँ से एक्सप्रेशन बन जाएगा x cube plus y cube is equal to x plus y whole cube minus three x y in bracket x plus y. तो आप देख रहे हैं कि x cube plus y cube की वैल्यू निकालने के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हैं, और यहाँ पर जो एक्स वाई है उसकी वैल्यू यहाँ से वन हो जाएगी। तो चलिए यहाँ पुट करते हैं। अब यहाँ पर वैल्यूज पुट करेंगे और सॉल्व करेंगे। यहाँ पर एक्स वाई की वैल्यू जो है वन ले लेंगे, यहाँ वो होगा केवल minus three x plus y, और एक्स और वाई की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे और सॉल्व करेंगे। तो हमने एक्स और वाई की वैल्यू यहाँ पुट कर लिया, x plus y and whole to the power three है यहाँ पर, माइनस थ्री, और यहाँ पर एक्स प्लस वाई केवल बचेगा, तो हमें मिल जाएगा इतना। अब यहाँ पर एलसीएम लेंगे और सॉल्व करेंगे, जैसे कि हम second part and third part में किए हैं, ठीक वैसे ही करेंगे। यहाँ पर root three plus two and root three minus two का एलसीएम होगा इतना। अब root three plus root two से डिवाइड करेंगे तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा और root three minus root two बचेगा, जिसे मल्टीप्लाई करेंगे इसमें तो होल स्क्वायर हो जाएगा, और सिमिलरली यहाँ भी होगा। फाइनली हमें इतना मिल जाएगा। अब इसका करना है होल क्यूब, यहाँ भी एकदम एग्जैक्टली सेम है तो ऐसा ही मिल जाएगा यहाँ भी, तो यहाँ भी लिख लेते हैं। यदि इसको पूरा सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा टू टाइम्स, देखिए रूट थ्री का स्क्वायर प्लस रूट टू का स्क्वायर, क्योंकि इसमें से दोनों में से plus two a b and minus two a b cancel out हो जाएगा और केवल रूट थ्री का स्क्वायर प्लस रूट टू का स्क्वायर टू टाइम्स होगा दोनों में, और वही टू टाइम्स यहाँ पर लिख देंगे होल अपान। यहाँ पर यदि a square minus b square करें तो मिलेगा हमें थ्री माइनस टू, और यहाँ तो क्यूब लिखना ही है आपको, भूलने भूलिएगा मत, माइनस थ्री, यहाँ पर भी एग्जैक्टली सेम इतना ही आएगा। यहाँ पर स्क्वायर करेंगे तो थ्री प्लस टू मिलेगा, है ना, थ्री प्लस टू कितना फाइव हो जाएगा, फाइव टू या टेन हो जाएगा, तो न्यूमरेटर में हो जाएगा ten, ten upon three minus two is one, तो केवल टेन लिख सकते हैं। माइनस, एक और बात है, थ्री का टेन का क्यूब करेंगे यहाँ पर, माइनस थ्री इंटू यहाँ न्यूमरेटर में हो जाएगा टेन अपान वन, क्योंकि three minus two is one. तो यहाँ पर फाइनली हमें क्या मिलेगा, देखिए वन टेन का यदि क्यूब करेंगे तो होगा one thousand minus thirty, solve करेंगे मिलेगा नाइन हंड्रेड सेवेंटी। तो this is your answer for this part. Question thirteen, write the following real numbers in descending order. आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर टू रूट टू दिया हुआ है, क्या आपके बुक में यहाँ पर रूट टू दिया हुआ है? यदि ऐसा है तो समझ लीजिए कि मिस प्रिंटिंग हुई है, मतलब कि आंसर में जो इसका आंसर दिया है उसमें root two root two use किया है, तो मैं भी यहाँ पर टू रूट टू लेकर के सॉल्व कर रहा हूँ, तो इसे कंफ्यूज मत होइएगा, सेम तरीके से सॉल्व होगा, जो तरीका है उस पर फोकस करिए, जो कॉन्सेप्ट है वो जानिए, ठीक है, समझिएगा ध्यान से। यहाँ पर टू रूट टू इन सभी को अरेंज करना है डिसेंडिंग ऑर्डर में, सबसे बड़ा कौन है ये पता करना पड़ेगा। सबसे बड़ा पता करने के लिए सबको सेम तरीके से दिखने वाले नंबर्स बनाने पड़ेंगे, है कि नहीं, तभी तो पता कर, कर सकते हैं कि कौन बड़ा है कौन छोटा है, मतलब कि सेम प्लेन होना चाहिए। चलिए, तो सबको प्लेन सेम प्लेन पे लाने के लिए हमें सबको अंडर रूट के अंदर डालना पड़ेगा, मतलब कि हम यहाँ पर लिख सकते हैं, यहाँ पर जो टू रूट टू है उसको लिख सकते हैं टू इंटू, ये जो टू है इसको हम चाहते हैं कि रूट टू के अंदर चला जाए, तो टू इंटू टू ऐसे करना पड़ेगा, है कि नहीं। अब यहाँ पर थ्री पॉइंट फाइव है तो इसको भी रूट के अंदर लिखना पड़ेगा, तो हम करेंगे थ्री पॉइंट फाइव में मल्टीप्लाई कर देंगे थ्री पॉइंट फाइव से, तो रूट के अंदर चला गया। अब ये रूट टू के रूट टेन तो मतलब परफेक्ट है, इसको कुछ करना नहीं है। Minus five upon root two है तो इसको पहले रेशनलाइज कर दीजिए, तो माइनस फाइव अपान यहाँ पे टू हो जाएगा और यहाँ रूट टू हो जाएगा, ठीक है। रूट टू से न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करेंगे तो अब आगे यहाँ बढ़ते हैं, यहाँ पर रूट थ्री के अंदर, रूट के अंदर थ्री इंटू ये फाइव अपान टू को अंदर ले जाइए, ये पूरा कंप्लीट क्वांटिटी को इस रूट के अंदर डालिए तो मिलेगा आपको five upon two into five upon two. अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, यहाँ मिलेगा रूट एट, यहाँ पर यदि हम कैलकुलेट करेंगे और डेसिमल में ही रखेंगे आंसर तो मिलेगा ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव और ये हो गया रूट टेन। और यहाँ सॉल्व करेंगे, देखिए निगेटिव लगाएंगे और वैसे एक ही निगेटिव नंबर है तो इसको चेंज करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि निगेटिव नंबर तो सबसे छोटा ही होगा, तो मैं मेरे ख्याल से इसको चेंज नहीं करते हैं। Let us put like this five upon root two, मतलब यदि हम अपना दिमाग लगाएंगे और विस्डम सही तरीके से यूज़ करेंगे तो इसको बदलने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि हमें पता है कि एक ही नंबर निगेटिव है और सबसे छोटा यही होगा, ठीक है। तो let us move forward. यहाँ देखिए five five twenty five, twenty five three जा सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव वन फोर आएगा और सेवेंटी फाइव वन फोर को डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो मिल जाएगा हमें एटीन पॉइंट सेवन फाइव। अब देखिए यहाँ पर देखिए वन टू थ्री फोर, इन चार नंबर्स को देखिए, आप आसानी से फाइंड कर सकते हैं कि कौन इसमें सबसे बड़ा होगा। तो ये वाला नंबर सबसे बड़ा होगा। सबसे पहले तो लिख देंगे यहाँ पर कि numbers in descending order are, तो डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है तो सबसे बड़ा पहले लिखना पड़ेगा, मतलब कि रूट एटीन पॉइंट सेवन फाइव। तो हम क्यों ना इसकी जगह पे ये लिख दें, वैसे एक बार लिख देते हैं ये वाला जो अरेंज करके, ठीक है। तो रूट एटीन पॉइंट सेवन फाइव, इसके बाद कमा लगाते हैं, इससे छोटा कौन है तो ये है अंडर रूट twelve point two five, इससे छोटा है रूट टेन, फिर होगा रूट एट, एंड then सबसे लास्ट में होगा minus five upon root two, क्योंकि ये निगेटिव है और निगेटिव नंबर से होते हैं वो पॉजिटिव नंबर से छोटे होते हैं, और केवल सिंगल एक ही दिया हुआ है इसीलिए हमने चेंज नहीं किया इसको। अब इसके करस्पॉन्डिंग जो नंबर्स हैं उसको लिख लेते हैं, वही हमारा रिक्वायर्ड अरेंजमेंट होगा। So our answer will be this one. पहले लिखेंगे रूट में एटीन पॉइंट सेवन फाइव है तो ये लिखेंगे five upon two root three, ये सबसे बड़ा नंबर है। उसके बाद है under root twelve point two five मतलब कि थ्री पॉइंट फाइव, उसके बाद है रूट टेन, और उसके बाद है माइनस फाइव अपान, अच्छा रूट टेन के बाद रूट एट है और रूट एट को लिखेंगे टू रूट टू, उसके बाद minus five upon root two तो आएगा ही आएगा ऐसे ही। So this is the descending order of the given real numbers. Question number 14, find a rational number and an irrational number between root three and root five. तो रूट थ्री और रूट फाइव के बीच में एक Rational नंबर और एक Irrational नंबर फाइंड करना है। तो देखिए बहुत आसान है, समझिएगा ध्यान से। रूट थ्री और रूट फाइव यदि हम नंबर लाइन खींचें और नंबर लाइन पर यहाँ पर यदि रूट थ्री है और यहाँ रूट फाइव है, तो एक Rational नंबर फाइंड करने के लिए रूट थ्री और रूट फाइव में ये तो आसानी से निकल जाएगा। आप तो बस क्या करिए कि रूट थ्री के और रूट फाइव के बीच में देखिए कि कोई और नंबर है क्या, तो रूट फोर, देखिए root three root four root five ऐसे मतलब आप लिख सकते हैं। तो रूट फोर ऐसा नंबर है जो इन दोनों के बीच में लाई करेगा कहीं ना कहीं, और इसको यदि हम फोर, यदि फोर आ रहा है, फोर स्क्वायर नंबर है और ये रूट से बाहर आ सकता है तो टू हो जाएगा, तो two is a rational number. तो रूट थ्री और रूट फाइव के बीच में ही तो आ रहा है ये नंबर, तो two is one rational number between root three and root five. अच्छा, ये तो आसानी से निकल गया, लेकिन यदि पूछता कि बताइए और कोई Rational नंबर, तब कैसे करते आप? तब क्या करना होता कि तब आपको तो रूट थ्री का डेसिमल रिप्रेजेंटेशन लिखना पड़ता कुछ हद तक, जैसे कि one point seven three two ऐसा लिखना पड़ता डॉट डॉट डॉट, और रूट फाइव का भी डेसिमल रिप्रेजेंटेशन लिखना पड़ता। तो मान लीजिए कि रूट फाइव का डेसिमल रिप्रेजेंटेशन हो जाता थिंग टू पॉइंट टू समथिंग होता है। तो यहाँ पर देखिए one point seven and two point two के बीच में कोई भी नंबर ले लीजिए तो वन पॉइंट एट, तो वन पॉइंट एट आप कह देते कि one point eight is one another rational number between root three and root five. ऐसे ही वन पॉइंट नाइन लिख सकते थे, one point, sorry, two, two point one लिख सकते थे या टू लिख सकते थे, वही टू हमें मिला है यहाँ पर, ठीक है, टू एक Rational नंबर मिला है हमें। तो हम ऐसे फाइंड कर सकते थे और भी। खैर एनीवे हमें एक ही फाइंड करना था तो इसको लिख लेते हैं। So a rational number between root three and root five is two. Now we have to find an irrational number. तो इन दोनों के बीच में Irrational फाइंड करने के लिए इन दोनों को ऐड कर देंगे तो Irrational नंबर ही होगा, क्योंकि ये रूट थ्री क्या है, इरेशनल है, और ये भी इरेशनल है, दोनों को ऐड करेंगे तो वो नंबर भी इरेशनल होगी। और किसी Rational नंबर से डिवाइड कर देंगे, ठीक है, मतलब रूट थ्री को और रूट फाइव को ऐड कर देंगे तो ये तो हम जानते हैं कि दो इरेशनल नंबर्स को जब ऐड करते हैं तो Rational भी हो सकता है, बट यहाँ पर इस केस में यह इरेशनल ही होगा। तो root three plus root five is irrational, और यदि किसी इरेशनल को किसी नंबर से डिवाइड करते हैं जो Rational हो तो वह नंबर भी इरेशनल होती है। तो यह नंबर इरेशनल है और यह इनके बीच में लाई करती है, एग्जैक्टली बीच में। तो रूट थ्री और रूट फाइव के एग्जैक्टली बीच में यहाँ पर मिल गया हमें root three plus root five whole upon two. अब हम चाहते तो थ्री से डिवाइड कर सकते थे, थ्री से डिवाइड करते तब मिल जाती यहाँ नंबर वो, यदि चाहते तो फोर से डिवाइड कर देते, फोर से डिवाइड कर देते तो थोड़ा सा और लेफ्ट मिलता नंबर।
तो ऐसे करके हम और भी नंबर्स फाइंड कर सकते थे। तो इरेशनल नंबर एक ही फाइंड करना है यहाँ पर, तो केवल टू से डिवाइड करिए और आसानी से बीचों बीच वाला मिडिल पॉइंट फाइंड कर लीजिए। तो an irrational number between root three and root five is root three plus root five upon two, ठीक है। या आप लिख सकते थे upon root upon three, upon four, upon five, upon six, upon seven, कोई भी रेशनल नंबर से डिवाइड कर दीजिए और मिल जाएगा आपको एक नंबर इन दोनों के बीच में। Anyway this is your answer. Question 15, insert three irrational numbers between two root three and two root five and arrange in descending order. तो सबसे पहले इन दो नंबर्स को ध्यान से देखिए। यदि इन दो नंबर्स को हम ऐसे लिखते हैं, मतलब टू रूट थ्री को लिख सकते हैं अंडर रूट ऑफ, ये टू को हम चाहते हैं कि ये रूट के अंदर चला जाए, तो ये हो जाएगा two into two into three, ऐसा हो जाएगा रूट के अंदर, और ये हो जाएगा अंडर रूट ऑफ ट्वेल्व। तो under root of twelve is nothing but this, okay. Two root five को भी ऐसे कर लीजिए तो हो जाएगा इंटू फाइव, तो ये हो जाएगा four five twenty, under root twenty. Under twenty exactly यही नंबर है। अब क्या करना है कि रूट ट्वेल्व और रूट ट्वेंटी के बीच में क्लियरली हम देख सकते हैं, क्लियरली देखिए जो अंडर रूट ट्वेल्व है इससे जस्ट बड़ा नंबर कौन सा है, थर्टीन, रूट थर्टीन, इसके बाद आएगा रूट, रूट फोर्टीन, जस्ट बड़ा नहीं है, मतलब इसके बीच में तो बहुत सारे इन्फिनाइट इरेशनल नंबर्स मिल जाएंगे और रेशनल नंबर भी मिल जाएंगे। मेरे कहने का मतलब था कि ऐसे देखने में एग्जैक्टली केवल नंबर को चेंज करके हम आसानी से रूट ट्वेल्व के आगे रूट थर्टीन, रूट फोर्टीन, उसके बाद रूट फिफ्टीन, रूट सिक्सटीन नहीं होगा सेवनटीन, क्योंकि रूट सिक्सटीन हो जाएगा क्या रेशनल नंबर, हमें निकालना है इरेशनल, तो रूट सेवनटीन हो गया, after that root eighteen and then root nineteen, after that root twenty, तो रूट ट्वेंटी आपका यही है। तो हमने यहाँ से देखिए इतने नंबर्स निकाल लिए जो इरेशनल नंबर्स हैं root twelve and root twenty के बीच में, इनमें से कोई भी थ्री आप चूज कर सकते हैं आपके आंसर के लिए। So three irrational numbers between two root three and two root five और कोई भी थ्री चूज कर रहे हैं तो हम चूज कर लेते हैं, मैं चूज करूंगा root thirteen, root fifteen and root eighteen. Okay, आपका चॉइस जो भी हो, आप कुछ और कर सकते हैं, root thirteen, root fourteen, root fifteen, यही तीनों चूज कर लेंगे, या फिर जैसे आपकी मर्जी। तो यहाँ पर हो जाएंगे root thirteen, root fifteen and रूट एटीन, और रूट एटीन को हम लिख सकते हैं ऐसे भी थ्री रूट टू, क्योंकि इसमें से नाइन टू एटीन होता है तो नाइन को बाहर निकाल सकते हैं थ्री करके। अब इसको लिखना है हमें डिसेंडिंग ऑर्डर में भी, तो डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखने के लिए एक्चुअली मैंने इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखा है यहाँ पर, है ना। डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखने के लिए आप पहले पहले इसको लिख दीजिए, तो डिसेंडिंग ऑर्डर हो जाएगा थ्री रूट टू पहले लिखेंगे क्योंकि सबसे बड़ा यही है, उसके बाद root fifteen, after that root thirteen. So this is the required descending order arrangement of these numbers. So you can find like this. Okay, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, और कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। यदि डाउट नहीं भी है तब भी आप कमेंट कर सकते हैं कुछ ना कुछ। Okay, thank you so much, bye.